सो हेलो दोस्तों, नमस्कार। investmentclasses में आप सभी का दिल से बहुत बहुत स्वागत है। सो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करें कुछ इंपॉर्टेंट स्टॉक के बारे में, उनसे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ को हम डिटेल में कवर करेंगे। सो स्टॉक में से कोई भी स्टॉक आप लोगों के पास है किसी भी लेवल पे, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। सो सबसे पहले हम बात करेंगे navin fluorine लिमिटेड के बारे में। सो navin fluorine की बात करें, आज के दिन ये कंपनी सभी के फोकस के ऊपर रहने वाला थी, क्योंकि आज के दिन ये कंपनी अपना q one के नंबर प्रेजेंट करने वाले है। और आपको पता है ये जो navin fluorine कंपनी, ये एक दोस्तों एक केमिकल कंपनी है। तो इस टाइम पे जितने भी केमिकल वाले कंपनी है, फिर जितने भी आईटी वाले स्टॉक है, फिर आईटी वाले कंपनी है, उनकी जो हमें नंबर देखने को मिल रहा है वो दोस्तों बहुत ही ख़राब है। आप ऐसा बोल सकते हो लोअर देन, लोअर देन बाजार के एक्सपेक्टेशन, मतलब बाजार जो एक्सपेक्ट करके चल रहे हैं उससे भी कंपनी अपना नंबर प्रेजेंट करते देखने को मिला। सो navin fluorine की बात करें तो क्या कंपनी के नंबर आ चुका है? तो येस, कंपनी के नंबर दोस्तों हमें ड्यूरिंग द बाजार ही देखने को मिला। और जैसे कंपनी के नंबर आए लगभग ढाई बजे के आसपास आप देख पाएंगे बहुत ही ज़्यादा हमें हलचलें देखने को मिला था। ओके, क्या कंपनी के नंबर ख़राब आएंगे, मतलब अच्छे आए या ख़राब आए, किस नंबर को देख के as a long time investor क्या कंटिन्यू करके चलना चाहिए, सारे पॉइंट को हम ए टू जेड डिटेल में कवर करेंगे। लेकिन सबसे पहले हम देख लेते हैं कि किस हिसाब से कंपनी के नंबर आए, जितना बाजार मान के चल रहे थे क्या उस हिसाब से कंपनी के नंबर आए, या फिर जितना बाजार मान के चल रहे थे उससे भी ख़राब नंबर कंपनी इस बार प्रेजेंट करते हुए देखने को मिला। सो चलते हैं हम डायरेक्टली कंपनी के नंबर के ऊपर। सो हम आ चुके हैं कंपनी के नंबर के ऊपर, तो हम डायरेक्टली पीडीएफ के ऊपर नहीं, हम एक वेबसाइट के ऊपर आ चुके हैं। बस नंबर को हम थोड़ा सा एक ओवरव्यू लेना चाहिए। तो सबसे पहले अगर हम इनकम की बात करें, सो इनकम आप देख पाएंगे पिछले साल, पिछले साल जून में जो कंपनी के इनकम थे लगभग 400 करोड़ के आसपास, जो कि इस बार इनकम है दोस्तों लगभग 490 करोड़ के आसपास। तो ईयरली बेसिस देखोगे तो आपको इनकम अच्छे देखने को मिलेगा, जो कि होना भी चाहिए। साथ साथ अगर हम क्वार्टरली बेसिस बात करें, पिछले क्वार्टर में कंपनी के इनकम थे लगभग 700 करोड़ के आसपास, जो कि इस बार घट के हो चुका है दोस्तों 500 करोड़ के भी नीचे। मतलब आप बोल सकते हो कि जो हर केमिकल स्टॉक में हमें ये प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है, हर केमिकल कंपनी में जो हमें ये दिक्कत देखने को मिल रहा है, सेम इस कंपनी में भी हमें सेम नंबर ही देखने को मिल रहा है। ईयरली बेसिस ओके ओके, लेकिन क्वार्टरली बेसिस बहुत ही मैसिव गिरावट कंपनी के इनकम में। तो जब कंपनी के इनकम इतने खराब होंगे क्यू वन क्यू बेसिस पे, तो ऑब्वियसली कंपनी की जो प्रॉफिट रहेगा या फिर जो फाइनल नंबर रहेगा आपको सेम देखने को मिल जाएगा। तो चलते हैं हम डायरेक्टली कंपनी के नेट प्रॉफिट के ऊपर। सो देन अगर हम नेट प्रॉफिट की बात करें, पिछले साल, पिछले साल दोस्तों मार्च जून क्वार्टर में कंपनी की जो नेट प्रॉफिट थे लगभग 74 करोड़, इस क्वार्टर में लगभग 62 करोड़ और पिछले क्वार्टर में थ्री मंथ पहले लगभग 136 करोड़। तो ईयरली बेसिस बात करें तो थोड़ा सा डाउन है, मतलब सारी चीज़ें एडजस्टमेंट होने के बाद। और क्वार्टरली बेसिस बात करें तो दोस्तों बहुत ही मैसिव गिरावट, मतलब आप बोल सकते हो रफली फिफ्टी परसेंट या फिर उससे भी ज़्यादा आपको इस बार कंपनी के नेट प्रॉफिट में गिरावट देखने को मिला। सो नो डाउट कैसे रहा मतलब navin fluorine के नंबर, तो मतलब आप ऐसा बोल सकते हो कि खराब ही चाहो तो आप ऐसा बोल सकते हो, क्योंकि जिस प्रकार का बाजार उम्मीद लेके चल रहे थे, क्योंकि इससे पहले मैंने संडे के दिन या फिर सैटरडे सैटरडे के दिन इस पॉइंट को मैंने कवर किया था, जो navin fluorine कंपनी बहुत ही शानदार, बहुत ही दिग्गज केमिकल कंपनी है, तो एटलीस्ट बाजार उम्मीद करके चल रहे थे कि लगभग 600 करोड़ के ऊपर सेल्स होना चाहिए, बट उसने 500 करोड़ के भी नीचे सेल्स दिखाए, जब बोल सकते लगभग 21 परसेंट के डाउन, मतलब जितना बाजार उम्मीद करके चल रहे थे उसके हिसाब से। अगर हम प्रॉफिट की बात करें यानी कि ईपीएस की, बाजार ईपीएस एक्सपेक्ट कर रहे थे लगभग 18 के आसपास, जो कि आया एक्चुअल में 12 के आसपास, तो उसमें लगभग 33 परसेंट के आसपास का डाउनफॉल। तो इससे पहले ही मैंने आपको कल के दिन इस पॉइंट को कवर कर चुका हूँ कि मुझे नहीं लगता कि इस पॉइंट को वो फुलफिल कर पाएगा, क्योंकि 600 करोड़ के सेल्स मुझे नहीं लगता वो फुलफिल कर पाएगा। सो ओवरऑल अगर हम navin fluorine के नंबर की बात करें, चाहे हमारे हिसाब से बात करें चाहे बाजार के हिसाब से बात करें, हमें खराबी देखने को मिला है। तो क्या इसके चलते अगर ये स्टॉक आपके पास है या फिर हाल ही में आपने खरीदा तो इसके चलते पैनिक होकर या फिर एग्जिट होकर निकल जाए, तो दोस्तों ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि कंपनी बहुत ही शानदार, बहुत ही मतलब लॉन्ग टाइम के लिए बहुत ही दिग्गज कंपनी है और ये चीज़ें चलते रहते दोस्तों। साथ ही साथ सिर्फ इन कंपनी में जितने भी आपने देखा हो, जो एस आर एफ लिमिटेड जैसे जो ब्लू चिप कंपनी है, उन कंपनी में भी हमें ये सारे ये दिक्कतें पहले से देखने को मिल रही है, मतलब जितने पूरे केमिकल सेक्टर में हमें ये प्रॉब्लम देखने को मिले। तो इसके चलते या फिर इस बार जो navin fluorine ने क्यू वन के नंबर प्रेजेंट किया बहुत ही ख़राब, ईयरली क्वार्टरली दोनों बेसिस पे, तो इसके चलते इस नंबर को देखिए अगर आपका विजन बाकी लॉन्ग टाइम का है तो कोई आपका पैनिक करने की जरूरत नहीं है। सबसे इंटरेस्टिंग पॉइंट है दोस्तों कि इतने रिटर्न देने के बाद और स्टॉक एकदम टॉप पे है, उसके बाद इस प्रकार के इतने ख़राब नंबर दिखाने के बाद भी दोस्तों कोई भी स्टॉक में हमें कुछ ज़्यादा गिरावट देखने को नहीं मिला। हो सकता है ये गिरावट जाके आगे आगे जाके आपको कभी देखने को मिले, जब बाजार में थोड़ा बहुत प्रेशर आए तो इस नंबर को देख के बहुत सारे लोग प्रॉफिट बुकिंग कर सकता है। लेकिन अगर आपके पास ये स्टॉक है, इतनी शानदार कंपनी है, तो आप बिंदास होकर स्टॉक को कंटिन्यू करके चल सकते हो। और बाई चांस आने वाले टाइम अगर स्टॉक में कभी गिरावट होता है, इस मतलब इस नंबर के चलते आने वाले कुछ टाइम में एक मंथ हो सकता है या दो मंथ हो सकता है, अगर स्टॉक में कभी गिरावट होता है तो आप ज़रूर इन स्टॉक में एवरेज या फिर फेस बाय करके चल सकते हो। क्योंकि दोस्तों कंपनी बहुत ही कंसिस्टेंसी कंपनी है, ये कोई आज की कंपनी नहीं है, बहुत ही पुराने टाइप की कंपनी है, तो इनके बिजनेस हमें कंसिस्टेंसी ग्रो होते देखने को मिल जाता है। इंपॉर्टेंट चीज़, इतने खराब नंबर दिखाने के बाद भी कोई भी ज़्यादा नेगेटिव गिरावट नहीं है। अगर अच्छे नंबर आता तो नो डाउट बहुत ही शानदार तेजी आप मतलब ज़रूर देखने को आपको मिल जाता। तो इतना ही कहना चाहूँगा इस नंबर को देख के कि एक बार ख़राब नंबर दिखा है, वो भी पूरे केमिकल सेक्टर में हमें प्रॉब्लम देखने को मिले, तो इसके चलते आपको कोई भी पैनिक करने की ज़रूरत नहीं है। कभी स्टॉक में अगर गिरावट होता है इस नंबर को देख के तो आप ज़रूर वो आपके लिए बेस्ट बाइंग अपॉर्चुनिटी रहेगा। देन नेक्स्ट स्टॉक है हमारा तो fine organic. So fine organic limited की बात करें, आपको बहुत ही, आपको पता है बहुत ही शानदार कंपनी है, बहुत ही धमाकेदार कंपनी है। सो हाल ही में इस कंपनी ने भी आपने देखा होगा कि अपना क्यू वन के नंबर प्रेजेंट किया, लेकिन अगर आप navin fluorine और फाइन ऑर्गेनिक दोनों के कंपेयर करोगे नंबर के, तो ज़रूर आप फाइन ऑर्गेनिक को कंसिडर कर सकते हो, क्योंकि इसने वाकई navin fluorine से अच्छे नंबर दिखाए। नो डाउट कंपनी ने भी खराब ही नंबर प्रेजेंट किया बाजार के हिसाब से भी हमारे हिसाब से भी, और उनके चलते आपने देखा होगा नेक्स्ट दिन स्टॉक में छः परसेंट के आसपास करेक्शन भी या फिर गिरावट भी हमें देखने को मिला था। लेकिन अगर आप कंपेयर करोगे navin fluorine और फाइन ऑर्गेनिक से, तो फाइन ऑर्गेनिक ने navin fluorine से थोड़ा सा एक स्टेप नंबर तो ज़रूर अच्छे दिखा है। सो फाइन ऑर्गेनिक की अगर हम बात, सो ये कंपनी बहुत ही शानदार तेजी के बाद 700-800% रिटर्न देने के बाद सिर्फ नॉर्मल रीज़न के चलते स्टॉक आपको एक शानदार डिस्काउंट में एक शानदार हमें गिरावट देखने को मिला और एक शानदार लेवल पे ये स्टॉक ट्रेड कर रहा है। तो आप चाहो तो आप ज़रूर इसके बारे में विचार कर सकते हो। कंपनी के नंबर भी आ चुके हैं और पूरे केमिकल सेक्टर में हमें प्रॉब्लम देखने को मिले, जिनके चलते हमें इनके नंबर भी खराब आते देखने को मिले और ये स्टॉक आपको इतने ज़्यादा डिस्काउंट में मिल रहा है, लगभग आप बोल सकते हो फोर्टी परसेंट के अभी भी आपको स्टॉक गिरावट में मिल जाएगा। तो आप चाहो तो इसके बारे में ज़रूर कंसिडर कर सकते हो। दोस्तों ये कोई परमानेंट इस लेवल पे रहने वाली स्टॉक नहीं है। जब भी एक आध बार कंपनी के नंबर अच्छे आएंगे, जो प्रॉब्लम हमें केमिकल सेक्टर में देखने को मिल रहा है, मतलब डिमांड के स्लो डाउन, जैसे ही वो, क्योंकि वो लॉन्ग टाइम में रहने वाले नहीं है, जब उसमें कमबैक आएगा तो ये भी कंपनी आपको शानदार तरीके से कमबैक करते देखने को ज़रूर मिल जाएगा। क्यों आपको पता है कंपनी दोस्तों मैन्युफैक्चर करता है, प्रोसेसर है, supplier, distributor, dealer, importer, exporter, wide range oleochemical. So oleochemical में आपको पता है कंपनी के मैक्सिमम हमें मार्केट से देखने को मिल जाता है। और कहाँ कहाँ ये यूज़ होता है ओली केमिकल के साथ साथ एडिसिव जो कि यूज़ होता है फूड पे, प्लास्टिक, कॉस्मेटिक, कोटिंग की अगर हम बात करें स्पेशलिटी एप्लीकेशन में, तो बहुत ही धाकड़, बहुत ही शानदार कंपनी है। मैनेजमेंट भी बहुत ही कमाल की है। मैक्सिमम मतलब सेवेंटी परसेंट स्टेक दोस्तों कंपनी की प्रोमोटर के पास ही है और पचास मतलब फिफ्टी ईयर से भी ज़्यादा कंपनी को इस कंपनी का हो चुका है। तो कोई ऐसी वैसी कंपनी है, बहुत ही पुरानी कंपनी है। सो आप चाहो तो इसके बारे में ज़रूर विचार कर सकते हो। दोस्तों इतना कोई स्टॉक अगर आपको इतना रिटर्न देगा ना इतने गिरने के बाद, तो उसमें जब थोड़ा सा भी नंबर खराब होता है, थोड़ा सा भी, तो इजीली थर्टी फोर्टी परसेंट गिर जाता है। ऊपर से एक मिड कैप साइज की कंपनी है। तो आप चाहो तो इस सपोर्ट लेवल, ये जो सपोर्ट लेवल है फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड के या फिर फोर थाउजेंड के मान लो, तो ज़रूर आप इसमें फोर्टी परसेंट की गिरावट में अगर आपका विजन वाकई लॉन्ग टाइम का है और शानदार रिटर्न आप एक्सपेक्ट करके चल मतलब चलना मतलब चलते हो, तो आप फाइन ऑर्गेनिक के बारे में ज़रूर विचार कर सकते हो। हाँ, अगर आपने टॉप पे खरीदा तो प्लीज़ कि स्टॉक गिरावट हुआ कि स्टॉक और थोड़ा सा गिर रहा है, फिर स्टॉक कम बैक नहीं कर रहे, इसके चलते आपको कोई एग्जिट वेग्जिट करने की ज़रूरत नहीं। कंपनी बहुत धाकर है, तो जब ये भागेगा तो आप सोच भी नहीं पाओगे, बहुत ही शानदार तरीके से आपको रैली दिखाते हुए देखने को मिल जाएगा। जिन जो लोग अभी तक फ्रेश बाई नहीं किया तो आप चाहो तो इसके बारे में ज़रूर विचार कर सकते हैं। नेक्स्ट स्टॉक है हमारा so S R F India. So इन स्टॉक को भी एक धाकर कंपनी, बहुत ही शानदार कंपनी। सो ये भी स्टॉक हाल ही में इसके भी क्यू वन के नंबर देखने को मिला, कैसा रहा दोस्तों? इसके नंबर भी मतलब फाइन ऑर्गेनिक से भी बहुत ही ख़राब नंबर इसने प्रेजेंट किया, तब भी ज़्यादा गिरावट नहीं है, दो तीन परसेंट की हमें गिरावट देखने को मिला था। तो ये स्टॉक भी बहुत ही रेयर आपको गिरते हुए देखने को मिल जाते हैं। अगर आप इसके पाँच पाँच साल की रिटर्न देखोगे तो पाँच सौ पाँच सौ परसेंट और टॉप लेवल से कितना गिरा है, लगभग ट्वेंटी फाइव परसेंट। स्टॉक ज़्यादा गिरता ही नहीं, और जब भी गिरता है तो आप नहीं तो कोई बड़े इन्वेस्टर में अच्छे खासे बाइंग करते देखने को ज़रूर मिल जाता है। तो आप चाहो तो इन स्टॉक को भी इस लेवल पे, जो कि ट्वेंटी फाइव परसेंट डिस्काउंट ऐसे स्टॉक के लिए काफ़ी है, तो आप ज़रूर इसमें भी आप फ्रीज बाइंग करने के बारे में विचार कर सकते हो। कंपनी कोई आज की कंपनी नहीं है, बहुत ही वेल मैनेजमेंट वाली कंपनी है और सालों साल इसके बिजनेस चलने वाले हैं, तो कहीं नहीं जाने वाले। आप चाहो तो उस गिरावट का फ़ायदा आप ज़रूर उठा के चल सकते हो। देन नेक्स्ट स्टॉक है हमारा सो शारदा एनर्जी। सो शारदा एनर्जी की बात करें, आज इन स्टॉक में बहुत ही धाकड़ तेजी देखने को मिला, लगभग सात सौ सात परसेंट की एक तरफा तेजी। सो सात सौ कंपनी के आज के दिन नंबर भी देखने को मिला, तो कैसा रहा नंबर? लॉन्ग टाइम के लिए कंपनी ने अच्छे नंबर प्रेजेंट किया। और उससे भी इंपॉर्टेंट चीज़, स्टॉक में तेजी और इसलिए देखने को मिले क्योंकि हाल ही में कंपनी वन इस टू टेन का स्प्लिट डिक्लेयर किया था और उसकी भी जो एक्स डेट है वो हमें नज़दीक आते हुए देखने को मिले, जो कि फोर्थ अगस्त। सो उससे एक दिन पहले, यानी कि इसी वीक के अगर अंदर इस स्टॉक को कोई खरीदता है कोई भी, तो एक के बदले दस हज़ार के लिए आप एलिजिबल हो जाओगे। तो क्या स्प्लिट के चलते स्टॉक में जाना है दोस्तों? कंपनी की बात करें, कंपनी तो बुरी नहीं है, स्टॉक एकदम टॉप पे देखने को मिला है, लेकिन बहुत ही छोटी कंपनी, तो स्प्लिट के लिए मत जाना। आप चाहो तो वैसे स्टॉक को कंसिडर कर सकते हो। सो वीडियो इतने कोई डाउट है कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। मिलते हैं ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।